Most welcome in this video. Previous video we were discuss digestive system या digestion process in stomach, small intestine and large intestine. यानी लास्ट वीडियो में बात कर रहे थे बेटा कि जो डाइजेस्टिव सिस्टम के पार्ट हैं stomach, small intestine and large intestine, इनमें डाइजेशन एंड एब्जॉर्बेशन कैसे होता है। कभी भी ऐसे क्वेश्चन नहीं आएगा explain digestive system with labelling diagram, question बहुत बड़ा हो जाता है, इसलिए ऐसा कभी क्वेश्चन नहीं आएगा। क्वेश्चन पार्ट में आता है, कैसे कि आपको दिया कि लेबलिंग डायग्राम, आपको डायग्राम बनाना है, ठीक है, आपको डायग्राम बनाना है विथ लेबलिंग, तो वो जैसे डायग्राम हो गया दो नंबर का, उसके साथ आपको एक क्वेश्चन दिया जाता है, ठीक है, कि आपको मेंशन करना है कि स्टोमक में डाइजेशन कैसे होता है, स्मॉल इंटेस्टाइन में कैसे होता है, कोई एक क्वेश्चन साथ में मिलता है, ठीक है, कि आपको बताना है, इसको डिस्क्राइब करना है, describe of digestion of food in stomach या digestion of food in small intestine या absorption, absorption of water and mineral, है ना। तो इन सब के बारे में क्वेश्चन उसके साथ बनता है। कभी भी ऐसे क्वेश्चन नहीं आएगा कि explain digestion system with labelling diagram, कि क्वेश्चन बहुत बड़ा हो जाता है, इसलिए पार्ट में क्वेश्चन आता है। तो पिछले जो प्रीवियस वीडियो में हम डिस्कस कर चुके थे एलिमेंट्री कैनाल कंप्लीट मेन जो पार्ट है डिस्कस कर लिए थे। Then last part आपने लार्ज इंटेस्टाइन पढ़ा। लार्ज इंटेस्टाइन का जो मेन फंक्शन है वो क्या है, वाटर एंड मिनरल एब्सॉर्प्शन, ठीक है, यानी लार्ज इंटेस्टाइन में किसी प्रकार का कोई डाइजेशन प्रोसेस नहीं होता, ओनली जो अनडाइजेस्ट फूड जो स्मॉल इंटेस्टाइन से आता है उसमें से, क्योंकि जो स्मॉल इंटेस्टाइन से जो डाइजेस्ट फूड आया है अनडाइजेस्ट, वो कैसा है, लिक्विड फॉर्म में है, ठीक है। अब मान लो उसमें से वाटर मिनरल एब्जॉर्ब नहीं हुआ तो एक तरह से मान लो दस्त लग जाएंगे। दस्त जो होते हैं, है ना, तो दस्त में क्या है कि जो लार्ज इंटेस्टाइन है, लार्ज इंटेस्टाइन की जो सेल्स है, स्फिंक्टर मसल्स हैं, वो वाटर एब्जॉर्ब नहीं करते और वो जिस फॉर्म में है उसी फॉर्म में वो एक्सक्रीट हो जाता है। ऐसा कब होगा, जब लार्ज इंटेस्टाइन फंक्शन में नहीं होगी। इसलिए लार्ज इंटेस्टाइन का काम करना जरूरी है, नहीं तो क्या हो जाएगा, डिहाइड्रेशन हो जाएगा, कि बॉडी के अंदर जो वाटर है वो एब्जॉर्ब नहीं होगा और डिहाइड्रेशन हो जाएगा। हमारी सेल्स में जो लैक ऑफ वाटर, पानी की कमी होगी, और पानी की कमी हो जाने से हमारी बॉडी की सेल्स हैं, टिश्यू है, ऑर्गन्स हैं, उनको पानी नहीं मिलेगा, तो क्या है कि कई मसल्स मुरझा जाएंगी, काम नहीं कर पाएंगी, हमें तुरंत डॉक्टर से सलाह लेनी होती है। और जब मान लीजिए इसके साथ उल्टियां भी हो जाती है, वॉमिट होती है, तो वो हैजा का रूप बन जाता है। हैजा में क्या होता है? हैजा मीन्स कॉलेरा। कॉलेरा में क्या है? कॉलेरा के सिम्टम्स क्या है? वॉमिटिंग एंड स्टूल, पेचिस, ठीक है, डाइसेंट्री। तो ये सब क्या है? ये सब एक साथ हो जाते हैं तो वो कॉलेरा होता है। आज मैं आपसे तो वो टॉपिक सब कंप्लीट हो चुके थे। लास्ट पार्ट जो एनस है उसके द्वारा एक्स्ट्रा मटेरियल है उसको आउट ऑफ बॉडी कर दिया जाता है। ये बात आपने कल कंप्लीट कर ली थी। आज मैं बात करता हूं digestive glands. Digestive glands are three. Number one salivary glands, second liver and third pancreas glands. तो यदि मैं कहूं कि salivary, liver and pancreas glands present in alimentary canal या कनेक्ट विथ एलिमेंट्री कैनाल, ये तीनों जो ग्लैंड्स हैं वो एलिमेंट्री कैनाल से कनेक्ट होती है। कहां पर होती है आपको ये देखना है, यानी इनका प्लेस क्या है, where place in salivary gland, liver and pancreas. तो first of all salivary gland. Salivary gland present in buccal cavity या माउथ कैविटी। जो सैलाइवरी ग्लैंड कहाँ है? वो माउथ के अंदर है, मुंह के अंदर है। और इसके अंदर तीन ग्लैंड्स होती है, parotid gland, sub maxillary and mandibular. यानी गाल के अंदर जो होती है उसे पैरोटिड ग्लैंड कहते हैं। एक जो लोअर जॉ है, लोअर जॉ में होती है उसे कहते हैं क्या? मैंडिबुलर। एंड जीभ के नीचे होती है वो मैक्सिलरी। और तीनों ग्लैंड्स कंप्लीट बनाती है सेलाइवरी ग्लैंड्स। कई बार आप जैसे मुंह को खोल के बैठो कुछ देर, सामने आप मिरर रख लो, मुंह खोले रखो, तो आपके मुंह में पानी इकट्ठा हो जाएगा। वो पानी क्या है? वो सेलाइवा है। क्या है वो? सेलाइवा है, ठीक है। इसके बाद में बात करूं आपसे लीवर। तो लीवर कहां पर है? जहां पर स्टोमक कंप्लीट होता है, स्टोमक और इंटेस्टाइन जहां से शुरू होता है, तो लीवर इंटेस्टाइन का जो कनेक्टिव पार्ट है वहां से लीवर जुड़ा हुआ है। और लीवर क्या है? Liver is the largest gland of the human body. Liver is the largest glands of human body. मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है वो लीवर है। इट्स वेट 1.5 किलोग्राम, डेढ़ किलो वजन होता है, 1.5 केजी इसका वजन होता है लीवर का। अब लीवर में देखें हम तो राइट एंड लेफ्ट लॉब होते हैं, दो पालियां हैं, लॉब्स हैं, और इन पालियों के अंदर लगभग लाखों की संख्या में माइनर लॉब्स हैं, छोटी-छोटी लॉब्स हैं, ठीक है। और इनमें होता क्या है, इनमें जो वाइल है, bile pigments, bile juice secrete होता है, ठीक है, और इसी से कनेक्ट होता है गाल ब्लडर, जिसमें उस बाइल का स्टोर कर लिया जाता है। फंक्शंस क्या है लीवर का? जो फंक्शंस है, देखिए, हम जिसे भोजन कर लेते हैं, भोजन करने के बाद जो एक्स्ट्रा ग्लूकोज है उस एक्स्ट्रा ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में कन्वर्ट करके स्टोर करता है। और जब कभी हम भोजन नहीं कर पाते हैं तो वो ग्लाइकोजन ग्लूकोज में कन्वर्ट होकर और हमें एनर्जी देता है। तो ये काम करता है लीवर। देन थर्ड ग्लैंड्स है पेंक्रियाज। पेंक्रियाज जो ग्लैंड्स है वो जहां से इन स्मॉल इंटेस्टाइन का फर्स्ट पार्ट है ड्यूोडेनम, यहां से स्मॉल इंटेस्टाइन से पेंक्रियाज जुड़ा होता है। पेंक्रियाज के अंदर alpha cell, beta cell and delta cells होती हैं, आइसोलेट ऑफ लैंगरहैंस सेल्स होती हैं, और इन सेल्स के अंदर यानी इन सेल्स में ग्लूकेगॉन, इंसुलिन हार्मोन सेक्रेट होता है। और ये हार्मोन क्या करता है? कोऑर्डिनेशन ऑफ या control of glucose in human blood. मानव के रुधिर में ये जो इंसुलिन ग्लूकेगॉन हार्मोन है ये ग्लूकोज को कोऑर्डिनेट करते हैं, नियमित करते हैं। ठीक है, तो ये सब ग्लैंड्स की मैं बात कर रहा था। तो देखिएगा digestive glands, ठीक है, digestive glands are three types. Number one salivary gland, second liver and third pancreas. Clear? Salivary glands secrete saliva. ठीक है, सैलाइवा बोले तो लार, और सैलाइवा के अंदर एमिलेज एंजाइम होता है, एमाइलेज एंजाइम। और एमाइलेज एंजाइम करता क्या है? Carbohydrate convert into glucose by amylase enzyme. Amylase enzyme secrete by salivary gland in saliva. ठीक है, तो जो सैलाइवा ग्लैंड है वो बकल कैविटी के अंदर है, इससे निकलता सैलाइवा है और एंजाइम का नाम है amylase. Then second liver. Liver का जो वेट है वो कितना है? 1.5 केजी। ठीक है, then second, liver is the largest gland.
Largest glands of human body. मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है वो कौन सी है? लीवर, यकृत। देखिए आज सबसे ज्यादा डिजीज कोई होती है ग्लैंड्स के द्वारा तो वो लीवर डिजीज है। आप जैसे कोई अल्कोहल का यूज कर रहा है लॉन्ग टाइम तो लीवर सिरोसिस होता है। जैसे कहते हैं ना दारू पीते हैं तो दारू पीने से लीवर खराब क्यों हुआ, वो लीवर सिरोसिस है। लीवर खराब होने का मतलब लीवर सिरोसिस हो गया। लीवर सिरोसिस होने पर क्या होता है कि इसका जो ग्लूकोज को कोऑर्डिनेट करने का काम है वो नहीं हो पाता। इससे क्या होता है, डायबिटीज होगा। यदि लीवर ठीक से काम नहीं करेगा, ग्लूकोज कोऑर्डिनेट नहीं होगा, तो वो ग्लूकोज क्या है, यूरिन के द्वारा बॉडी से बाहर जाएगा। डायबिटीज या जो शुगर की बीमारी इसमें है क्या, शुगर पेशेंट जहां पर टॉयलेट करेगा वहां चीटे चीटी लग जाती है। क्यों? उसकी टॉयलेट में शुगर है, उसके टॉयलेट से ग्लूकोज बाहर जा रहा है और उसकी बॉडी धीरे धीरे अपने आप थिकनेस होती जाएगी, कमजोर होता जाएगा। क्यों होगा? इसका रीजन समझा है? अरे हमने जो खाया है बॉडी के अंदर डाइजेशन के बाद वो ग्लूकोज में कन्वर्ट हुआ, और ग्लूकोज क्या है, ग्लूकोज, अ, यूरिन के द्वारा एक्सक्रीट हो रहा है। क्यों? क्योंकि लीवर पूरी तरह से उसको एक तरह से स्टोर नहीं कर पा रहा। क्योंकि लीवर का काम वैसे मेन फंक्शन क्या है लीवर का? लीवर का काम तो मेन क्या है, एक तरह से जो ग्लाइकोजन, जो ग्लूकोज, एक्स्ट्रा ग्लूकोज, उसको क्या करना है, स्टोर करना है, ठीक है। और जब, अ, कभी हम भूखे रहते हैं तो वो ग्लाई-, ग्लूकोज ग्लाइकोजन में बदलता है, ग्लाइकोजन ग्लूकोज में बदलता है, तो वो प्रोसेस वो है। बाकी लीवर का जो मेन काम है वो है बाइल सेक्रेट करना, बाइल, बाइल जूस सेक्रेट करना। और ये बाइल जूस क्या है, काम क्या करता है, ये फैट इमल्शन करता है कि हम जो फैट यूज में लेते हैं, तेल और घी, देखो लेना चाहिए दोनों, तेल भी खाइए घी भी खाइए, लेकिन इसकी मात्रा लिमिट में हो। यदि हम तेल और घी एक तरह से लिमिट से ज्यादा खाते हैं तो वो बॉडी में जाकर फिर नुकसान करता है। नहीं खाते हैं बिल्कुल तो भी प्रॉब्लम है, ज्यादा खाते हैं तो, यानी हमारी बॉडी के अंदर प्रत्येक नीडेड जो एलिमेंट्स होते हैं, रिक्वायरमेंट एलिमेंट है, रिक्वायरमेंट, अ, न्यूट्रिटेंट होती है, उनकी एक, एक एवरेज होता है, उसके अनुसार हमें यूज में लेना होता है। यदि आप जैसे मान लो प्रोटीन का यूज ज्यादा करते जाओगे, ज्यादा करते जाओगे, तब भी आपकी किडनी को प्रॉब्लम होगी, ठीक है। आप फैट का यूज ज्यादा कर रहे हैं तो प्रॉब्लम होगी ना। हर चीज का एक बैलेंस होना चाहिए और उस बैलेंस के अनुसार लोगे तो बॉडी भी आपकी बैलेंस में होगी। लेकिन बैलेंस में तब होगी जब उसके अनुसार आप फिजिकल वर्क करोगे, नहीं तो बॉडी अनबैलेंस हो जाती है फिर।
तो यहाँ पर देखिए लीवर वेट 1.5 केजी और इस जो लीवर है, liver is largest gland of human body and bile juice secrete by liver glands, ठीक है। और लीवर जो कनेक्ट है कहाँ पर है वो स्टोमक एंड स्मॉल इंटेस्टाइन की कनेक्टिविटी करता है। देन लास्ट पेंक्रियाज, पेंक्रियाज कहाँ है? बिलो स्टोमक। पेंक्रियाज यानी consist, pancreas glands consist is below of stomach, connect by duodenum of small intestine. Small intestine का ड्यूडोनम पार्ट है उससे कनेक्ट होता है। लेंथ है लगभग 6 से 9 इंच इसकी लेंथ होती है और इसके अंदर जो आइसोलेट लैंगरहैंस सेल्स पाई जाती है, इन लैंगरहैंस सेल्स में इंसुलिन और ग्लूकेगॉन हार्मोन इससे सेक्रेट होता है। इंसुलिन हार्मोन एंड ग्लूकेगॉन, ठीक है, ये दोनों हार्मोन सेक्रेट होते हैं पेंक्रियास से और इनका काम है ग्लूकोज को कोऑर्डिनेट करना, coordination of glucose main function है coordinate of glucose by pancreatic hormone, ठीक है। तो इस तरह ये जो ग्लैंड्स है तीनों कंप्लीट। तो देखो बेटा आपका जो डाइजेशन सिस्टम था वो आपका कंप्लीट हो चुका है। डाइजेशन सिस्टम का जो पार्ट है इसमें मैंने कोई भी टॉपिक आपका नहीं छोड़ा है। आपको डाइजेशन सिस्टम का पहले डायग्राम क्लियर किया, डायग्राम करने के बाद आपने मेन पार्ट, एलिमेंट्री के जो मेन पार्ट है उनकी आपने स्टडी की, mouth, mouth cavity, pharynx, oesophagus, stomach, small intestine, large intestine and anus, ठीक है। And how digestion process in different part, इनमें कैसे यानी विभिन्न भागों में भोजन का पाचन कैसे होता है ये भी आपने, अ, समझा। विभिन्न प्रकार के जो एंजाइम्स होते हैं उन एंजाइम्स के बारे में भी आपने जाना। और एक बार और मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूं, role of enzymes in digestive food, ठीक है, रोल ऑफ एंजाइम्स।
ठीक है, एंजाइम की भूमिका in food process, role of enzyme in digestion of food. ठीक है, अब इसमें देखिए आप, मैं कुछ एंजाइम मिक्स में काम ले रहा हूं। सबसे पहले आपको बताऊंगा एमाइलेज, दूसरा आपसे मैं बात करूंगा पेप्सिन, ट्रिप्सिन भी आपसे यहीं ले देता हूं, और काइमोट्रिप्सिन भी इसी का काम कर, पेप्सिन, ट्रिप्सिन, काइमोट्रिप्सिन, ठीक है, एंड लाइपेज, ठीक है, माल्टेज, लैक्टेज, और भी बहुत सारे एंजाइम है, लेकिन मेन मेन आपको बता देता हूं मैं। एमाइलेज करता क्या है? कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट को कन्वर्ट करता है किसमें? ग्लूकोज में। Carbohydrate convert into glucose by amylase enzyme in start mouth या बकल कैविटी। मुंह के अंदर जैसे ही दांतों से भोजन को पीसा जाता है, यहीं पर सलाइवा मिल जाती है और यहां से ही स्टार्ट हो जाता है कार्बोहाइड्रेट का डाइजेशन। यानी carbohydrate convert into glucose by amylase enzyme in buccal cavity. ठीक है, देन सेकंड, अब आगे जैसे प्रोसेस ही ग्लूकोज है, आगे क्या होगा इसका कि जैसे ही हम श्वास लेंगे, देखो भोजन तो कर लिया लेकिन श्वास नहीं लिया तो भोजन का अपाचन नहीं होगा, इसलिए ऑक्सीजन जरूरी है। जो ग्लूकोज यहां पर कार्बोहाइड्रेट कन्वर्ट हुआ है, इस ग्लूकोज को ऑक्सीजन मिल गई तो ये क्या होगा, कार्बोहाइड्रेट, अ, ग्लूकोज में बदला, ग्लूकोज कन्वर्ट हो जाएगा CO2 and water, यानी एक तरह से, अ, इसका डिसोसिएशन हो गया। उसके बाद एटीपी जो एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट एनर्जी मिल जाएगी और वो एनर्जी हमें विभिन्न प्रकार के जो बॉडी फंक्शन है वो काम उसमें करते हैं। पेप्सिन, ट्रिप्सिन एंड काइमोट्रिप्सिन ये प्रोटीन को डाइजेस्ट करते हैं, प्रोटीन। तो protein convert into amino acid, amino acids and peptides, peptides. Protein convert into amino acid by pepsin, trypsin and chymotrypsin enzyme. ये जो पेप्सिन एंजाइम है ये कहाँ स्टोमक के अंदर सेक्रेट होता है, एंड ट्रिप्सिन, काइमोट्रिप्सिन ये पैंक्रियाटिक जूस से, यानी पैंक्रिया जो ग्लैंड है वहां से सेक्रेट होता है। काम क्या करता है? प्रोटीन को एमिनो एसिड में कन्वर्ट करना। देन लाइपेज, लाइपेज क्या करता है? जो फैट है, ठीक है, लेकिन फैट को डायरेक्ट लाइपेज काम नहीं करेगा डायरेक्ट। सबसे पहले फैट है उसको क्या करेगा, जो बाइल है लीवर से जो बाइल सेक्रेट होगा वो बाइल इस फैट को छोटे छोटे ट्यूबुल्स में चेंज कर दे, कर देता है और फैट ट्यूबुल्स को जो लाइपेज है वो कन्वर्ट करता है फैटी एसिड में, फैटी एसिड्स एंड ग्लिसरॉल। ठीक है, then maltase. अब माल्टेज को कौन बदले, जो माल्टोज है ये भी शुगर है एक प्रकार की, माल्टोज को माल्टेज कन्वर्ट करता है ग्लूकोज में। ठीक है, इसके अलावा जो लैक्टोज, लैक्टेज जो एंजाइम है वो लैक्टोज शुगर, लैक्टोज शुगर किसमें है, जैसे मिल्क, दूध के अंदर लैक्टोज शुगर है और उस लैक्टोज को लैक्टेज चेंज करता है किसमें, ग्लूकोज प्लस गैलेक्टेज, गैलेक्टोज। ठीक है, तो इस तरह जो रोल्स हैं एंजाइम्स का, जिस बारे में एक क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कई बार और मुख्यतः पूछा जाता है एमिलेज, और एमिलेज का एक और नाम इसे हम कहते हैं टाइलिन। टाइलिन भी किसका नाम है, एमिलेज का ही। तो ये क्या है, रोल ऑफ एंजाइम्स, यानी एंजाइम का रोल है डाइजेशन ऑफ फूड में, भोजन के पाचन की क्रिया में। ठीक है, तो आपने डाइजेशन कंप्लीट पढ़ा, उसका डायग्राम पढ़ा, विभिन्न पार्ट पढ़े, ठीक है, Digestive glands आपने तीनों पढ़े। ठीक है, then next एक और छोटा सा मैं क्वेश्चन लेता हूं इसके साथ, इसको इरेज करता हूं। अब मैं बात करता हूं टीथ, Tooth decay. भोजन करने के बाद यदि आपने ब्रश नहीं किया तो क्या होगा, क्या होता है उससे, देखिए बेटा, क्वेश्चन है Dental carries. Dental carries का मतलब है दंत क्षय या दंत क्षरण। ठीक है, कैसे होता है? फर्स्ट ऑफ ऑल, जैसे आपने भोजन किया, भोजन करने के बाद यानी स्मॉल पार्ट जो हमारे टीथ है 32, उनके जो बीच का गैप होता है बिटवीन, इसके जो पार्टिकल्स होते हैं फूड पार्टिकल, वो धस जाते हैं। धसने के बाद क्या होता है, फूड का जो पार्टिकल है उसका फर्मेंटेशन होता है, फर्मेंटेशन से बैक्टीरिया बन जाते हैं और वो बैक्टीरिया क्या करते हैं, मुंह के अंदर एसिड बनाते हैं। और एसिड, मुंह के अंदर जो एसिड है ठीक है, मुंह के एसिड होने से क्या है कि जो पीएच वैल्यू वो कम हो गया। Then जो इनेमल है, ये जो व्हाइट पार्ट ऑफ टीथ है, दांतों का सफेद भाग is called enamel. दांतों का सफेद भाग इनेमल कहलाता है, जो कैल्शियम फास्फेट का बना है। तो ये जो इनेमल है, तो जैसे ही एसिड बना, ये एसिड बनने के बाद जैसे मुंह के अंदर क्या है कि एक तरह से टूथ एक लेयर बन जाती है दांतों के ऊपर, उसे आ, क्या होगा कि मुंह के अंदर जो सैलाइवा है, सैलाइवा का कनेक्ट नहीं हो पाएगा टूथ दांतों से, तो दांतों की सफाई नहीं हो पाएगी। सफाई नहीं होगी तो क्या होगा, जिससे उसका एक तरह से टीथ डिके स्टार्ट हो जाता है। ठीक है, तो इससे प्रोटेक्ट करने के लिए, ट्रीट करने के लिए क्या करें कि जितने भी बेसिक पेस्ट हैं उनका यूज किया जाता है। तो देखिए, Dental caries और tooth decay causes gradual softening enamel and dentine. यानी ये जो दांतों का क्षरण है, दांतों का धीरे धीरे एक तरह से खिरना है, वो प्रारंभ होता है, धीरे धीरे प्रारंभ हो जाता है। It begin, इसके प्रारंभ होने पर when bacteria bacteria acting sugar product produce acid then soften और डिमाइनस the enamel. देखिएगा, जैसे ही एक तरह से मुंह के अंदर एसिड बनता है तो मुंह के अंदर जो बैक्टीरिया है वो बैक्टीरिया काम करने लगती है, वो शुगर प्रोड्यूस करती है और शुगर एसिड के साथ मिलकर एक तरह से जो दांतों पर एक तरह से उसको इनेमल को एक क्षति पहुंचाने लगते हैं। Massage of bacterial cells together with food particles stick of the teeth, यानी जो मसूड़ों के अंदर या बैक्टीरिया जो है, जीवाणु है, वो सेल्स यानी कोशिकाओं के साथ जो फूड पार्टिकल्स है, भोजन के कण हैं, teeth to form of dental plaque. ठीक है, तो क्या बनाते हैं वो, एक तरह से डेंटल प्लाक बनाते हैं। डेंटल प्लाक क्या होता है, एक लेयर बन जाती है दांतों के ऊपर, एक लेयर बनती है, उसे क्या कहते हैं, उससे डेंटल प्लाक कहते हैं। उससे क्या होगा, saliva can not reach the tooth surface, तो जो दांतों की सतह है वहां तक सेलाइवा नहीं पहुंच पाती है। To neutralise the acid and plaque cover the teeth, जिससे क्या होगा, टीथ का जो कवर है, प्लांक है, वो, वो नहीं हट पाता है। Brushing the teeth after eating remove the plaque before the bacteria produce acid. इसलिए क्या ब्रश का यूज करना चाहिए, दांतों पर ब्रश रगड़ना चाहिए, जाकि टीथ प्लांक है वो उससे हट जाता है। If If uncreated micro organism may embed pulp causing inflammation and infection. इससे क्या होगा कि जो छोटे-छोटे सूक्ष्म जीव हैं वो कहाँ तक, यानी जो पल्प पार्ट है, डेंटल का जो दांतों का अंदर पार्ट है वो पल्प है, वहाँ तक बैक्टीरिया यदि पहुँच गया तो अंदर कैविटी बना देगा। इसलिए उससे बचने के लिए हमें क्या करना है, ब्रशिंग करनी है। ठीक है, तो इस तरह हम टीथ डिके को प्रोटेक्ट कर सकते हैं, ट्रीट कर सकते हैं। छोटा सा क्वेश्चन है, इसको भी आप एक बार अपने दिमाग से देखना कि जैसे हमने भोजन कंप्लीट किया, भोजन कंप्लीट करने के बाद मुँह में कोई फूड पार्टिकल है तो वो फर्मेंट होगा, सड़ेगा, सड़ने पर बैक्टीरिया बनेगा और बैक्टीरिया एसिड बनाएगा और ये एसिड क्या एक तरह से, अ, शुगर प्रोड्यूस करता है और वो शुगर एक टीथ प्लाक बनाएगा, दांतों पर परत जम जाएगी। दांतों पर डेंटल प्लाक बनने के बाद जो सैलाइवा है वो can not connect with tooth surface, दांतों की सतह पर सैलाइवा नहीं मिल पाएगी तो दांत साफ नहीं होंगे, जिससे क्या होगा, वो डेंट प्लाक जो है टीथ को नुकसान पहुंचाएगा। इससे बचने के लिए हमें केवल ब्रश करना होता है। ठीक है, इसलिए इस क्वेश्चन को यहाँ आप कंप्लीट करें। Then next, अब मैं आपको रेस्पिरेशन अगले वीडियो में बताऊँगा। आपका digestion complete, teeth decay complete, teeth decay बोल दो चाहे Dental caries बोल दो, एक ही बात है, एक ही क्वेश्चन है। तो नेक्स्ट वीडियो आपको रेस्पिरेशन लेके मैं फिर आपको मिलूँगा। तब तक के लिए thank you very much, thank you for watching.